जृ क्लिधा सब्सel अधर रहते हैं मिश्रन वाले insecticide उपलब्द हैं जिसमें की एक component होता है systemic insecticide का और दूसर component होता है contact insecticide का इसके उधारेन का तोर पर मैं आपको बताना चाहूँगा बीटा साइफ्रोट्रिन और imedacloprid का एक combination है जिसमें की बीटा साइफ्रोट्रिन contact insecticide है और imedacloprid systemic insecticide है इसका मतलब यह कि अगर इनकों डालेंगे आप तो फलियां काटने वाली इल्ली पस्ती काटने वाली इल्लियां रस चूसक फीड़े जैसे सफेज मक्ही है और internal borers जो तने के अंदर पौजे को नुकसान करती है जैसे कि गर्डल बीटल है या तनमक्ही है इनका भी नियंत्रन होगा इसी ग्रूप में एक दूसरा insecticide है जिसमें की लेम्डस हाइलोथिन कॉंटक्ट है और थायमेठोक्सम सिस्टमिक insecticide है यह भी करीब करीब सभी प्रकार के लगने वाले कीड़ों के लिए असरकारक होते हैं तो अगर इन कीटना शकों को आप उप्योग करेंगे तो बड़ी फसल पर कि आपकी फसल पचास-पच्पन दिन की हो जाती है उस समय जो जो भी कीड़े लगते हैं प्राहे उन सभ लिए का नियंतरन अच्छे से हो सकेगा इसके अलावा एक और चीज में बताना चाहूंगा जो कि खास तंबाकू की इल्ली और चने की इल्ली के लिए है जो कि इमामक्टिन बेंजोइट कहलाता है इसका भी अगर आप चरकाव करेंगे तो ये दो इल्लियां जो अगर किसी दूसरे इंसेक्टिसाइट से नहीं मर रही है तो इमामक्टिन बेंजोइट के साहता से भी आप इनको मार सकते हैं इसको साड़े आठ सो साड़े चार सो मिली लीटर पति हेक्टर के दर से डालना है स्वैबीन में इसके अलावा जितनी भी इल्लियां होती है उनको पक्षी खाते हैं तो पक्षियों के बैठने के लिए टी के शेप के जो बर्ड पर्च होते हैं वो लगाएं खेत में या उनके इस्थान पर सुखी जाड़ियां भी लगा देंगे और यह ध्यान रखें कि जाड़ियां या टी बर्ड पर्चिस जो है वो फस्र से बहुत ज़्यादा उचे नहूं डेड़ से दो फिट की उचाई पर रहें ताकि चलिया उन पर आके बैठ सकें और आसानी से इल्लियों को पहचान कर उन्हें खा सकें पुकेसान भाईयों ये पत्ति खाने वाली इल्लियों के बारे में आज नियंद्रण के बारे में हमने बात की और अगर इनका आप अनुपालन ध्यान देकर करेंगे समय से कर देंगे तो मुझे विश्वास है कि आपकी स्वाबिन की फसल इन कीरों से पत्ति खाने वाली इल्लियों से सुरक्षित रहेगी और आप भरपूर उत्पालन ले पाएंगे धन्यवाद